अब सोना खरीदने के लिए dubai जाने की जरूरत नहीं है। नमस्कार, मैं हूं प्रिया झा और स्वागत है आपका UAE KHABAR पर। सोना जो कुछ दिन पहले तक अपने ऑल टाइम रिकॉर्ड को तोड़ रहा था, अब लगातार गिरता जा रहा है। गिरना भी ऐसा कि बीते 10 दिनों में सोने की कीमत 6000 तक गिर गई है। सोने के दाम में ये गिरावट ऐसे दौर में जारी है जहां एक और वेडिंग सीजन पीक पर है, तो वहीं दूसरे ओर शेयर बाजार गिरा हुआ है। सुरक्षित निवेश के तौर पर अपनी पहचान बनाने वाला सोना गिरते बाजार में भी अपने भाव नहीं चढ़ा पा रहा है। चांदी का भी ऐसा ही हाल है। ऐसे में स्थिति ये है कि भारत में सोना अब संयुक्त अरब अमीरात, कतर, ओमान और सिंगापुर जैसे देशों से भी सस्ता हो गया है। ये वो देश हैं जो सोना खरीदने के लिए मशहूर है। अब सवाल ये है कि आखिर भारत में सोने की कीमत में ये गिरावट क्यों आ रही है, सोना अचानक क्यों गिरने लगा है? तो भारत में सोने की कीमत में लगातार गिरावट की स्थिति बनी हुई है। सोना हफ्ते भर में छह फीसदी से अधिक गिर चुका है। 16 नवंबर को भारत में सोने की कीमत कतर, UAE, ओमान और सिंगापुर जैसे देशों से भी सस्ता हो गया। भारत में सोना पचहत्तर हजार छह सौ पचास रुपये प्रति ग्राम प्रति 10 ग्राम तक पहुंच गया है, जबकि ओमान, UAE, सिंगापुर जैसे देशों में सोने की कीमत बढ़ी है। ओमान में सोना चढ़कर पचहत्तर हजार सात सौ तिरसठ रुपये प्रति 10 ग्राम पर पहुंच गया है, जबकि कतर में 24 कैरेट शुद्धता वाले सोने की कीमत छिहत्तर हजार दो सौ तिरानवे रुपये प्रति 10 ग्राम तक पहुंच गई है। सोने की कीमत कई फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। वैश्विक बाजार की स्थिति, भू राजनीतिक तनाव जैसे तमाम कारक हैं जो सोने की कीमत को प्रभावित करते हैं। मिडिल ईस्ट देशों में इजराइल और गाजा युद्ध एक बड़ा कारण है, जिसके चलते सोने की कीमत बढ़ रही है। सोने में निवेश बढ़ रहा है। सुरक्षित निवेश के रूप में सोने की मांग बढ़ रही है। मांग का सीधा कनेक्शन दाम से होता है। भारत में मिडिल ईस्ट के विपरीत सोने की कीमत में भारी गिरावट देखने को मिली है। बीते हफ्ते यहां सोने की रेट में आई गिरावट बीते तीन सालों में सबसे ज्यादा, सबसे तेज रही है। ऐसे में मन में सवाल उठता है कि आखिर भारत में ऐसा क्या हुआ जो सोना गिरता जा रहा है। बता दें कि भारत में सोने की कीमत में गिरावट का सबसे बड़ी वजह डॉलर की मजबूती है। अब एक सवाल ये भी उठ सकता है कि डॉलर के बढ़ने से सोना क्यों गिरने लग जाता है। बता दें कि डॉलर और सोने के बीच में बिल्कुल विपरीत संबंध है। जब रुपए के मुकाबले डॉलर मजबूत होता है तो सोने के दाम गिरने लग जाते हैं, क्योंकि देश का सोना खरीदने के लिए ज्यादा कीमत उसे देनी पड़ती है। अमेरिकी डॉलर सूचकांक, जो प्रमुख विदेशी मुद्राओं के मुकाबले डॉलर की ताकत को नापने का आ, काम करता है, वो 106 अंक के निशान पर पहुंच गया है। डॉलर के इस हाई लेवल पर पहुंचने का मतलब है कि सोने की कम खरीदारी, क्योंकि सोने का कारोबार डॉलर में होता है। डॉलर का भाव चढ़ने से देश को सोना खरीदने के लिए अधिक खर्च करने पड़ते हैं, जिसकी वजह से मांग में कमी आती है और कीमत घटने लगती है।
डॉलर के लंबे वक्त से ऊंचे अमेरिकी बॉन्ड यील्ड ने भी सोने पर दबाव बना रखा है। वहीं माना जा रहा है कि अमेरिका में महंगाई बढ़ने के चलते अमेरिकी फेडरल ब्याज दरों में कटौती के फिलहाल टाल सकता है, जिसका असर भी सोने की कीमत पर देखने को मिल रहा है। ऐसे में अगर आप सोना खरीदने की तैयारी कर रहे हैं तो बाजार जानकारों की सलाह काम आ सकती है। बाजार जानकारों की माने तो ये सोना खरीदने का अच्छा समय है। माना जा रहा है कि आने वाले कुछ हफ्तों में सोने की कीमत में करीब पाँच हजार रुपए तक की गिरावट आ सकती है। Jaipur से dubai जाने वाली फ्लाइट पहुंच गई चेन्नई, फिर शुरू हो गया हंगामा। Jaipur एयरपोर्ट पर शुक्रवार 15 नवंबर की रात से लेकर शनिवार दोपहर तक सैकड़ों यात्रियों को परेशानियों का सामना करना पड़ा। फ्लाइट सर्विसेज गड़बड़ाने से यात्रियों को सफर के लिए घंटों इंतजार करना पड़ा। एयर इंडिया एक्सप्रेस का फ्लाइट मैनेजमेंट बिगड़ने से शुक्रवार रात को चेन्नई जाने वाले यात्री दो से ढाई घंटे तक परेशान रहे, जबकि Jaipur से dubai जाने वाले यात्रियों को शनिवार सुबह से लेकर दोपहर तक फ्लाइट का इंतजार करना पड़ा। यात्रियों का कहना है कि एयर इंडिया एक्सप्रेस को समय रहते फ्लाइट सर्विसेज का ध्यान रखना चाहिए। यात्रियों को परेशान करने के लिए प्रबंधन जिम्मेदार है, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। शुक्रवार रात को Jaipur से चेन्नई जाने वाली एयर इंडिया एक्सप्रेस की फ्लाइट संख्या I X two six nine two में तकनीकी खराबी आ गई थी। दस बजकर पच्चीस मिनट पर Jaipur से उड़ान भरने वाली फ्लाइट तकनीकी गड़बड़ी के कारण रात बारह बजे तक उड़ान नहीं भर सकी। ऐसे में एयर इंडिया एक्सप्रेस प्रबंधन ने सुबह छह बजकर दस मिनट पर dubai जाने वाली फ्लाइट को रात साढ़े बारह बजे चेन्नई के लिए रवाना कर दिया। प्रबंधन का प्लान था कि जिस फ्लाइट में तकनीकी खराबी आई है उसे दुरुस्त करके dubai जाने वाले यात्रियों को सुबह छह बजकर दस मिनट पर रवाना कर देंगे, लेकिन ऐसा हो नहीं सका। तकनीकी खराबी समय पर दूर नहीं हो पाई और सुबह dubai वाली फ्लाइट समय पर उड़ान नहीं भर सकी। चूंकि सुबह dubai के लिए उड़ान भरने वाली फ्लाइट को रात को ही चेन्नई भेज दिया गया था और जिस फ्लाइट से तकनीकी खराबी आई वो सुबह तक दूर नहीं जा सकी। ऐसे में सुबह छह बजकर दस मिनट पर Jaipur से dubai के लिए उड़ान भरने वाली फ्लाइट का इंतजाम नहीं हो सका। यात्री सुबह पाँच बजे से ही एयरपोर्ट पहुंच गए। फ्लाइट का इंतजार करते करते दोपहर हो गई। परेशान यात्रियों ने हंगामा भी किया। आखिर सात घंटे बाद दोपहर एक बजे दूसरे विमान का इंतजाम किया गया, जिसमें यात्रियों को dubai के लिए रवाना किया गया। अगर आप विदेश जाते हैं फ्लाइट से तो कुछ सामान फ्लाइट में बिल्कुल भी ना लेकर जाएं। uae दुनिया की एक ऐसी जगह है जहां पर घूमने के लिए बहुत सारी जगह हैं, वहां पर लोग घूमने जाना चाहते हैं। uae में जितनी खूबसूरत जगह है उतना ही इसका कानून कठोर है। uae में कुछ चीज़ों को लाने पर सख्त मनाही है। ऐसे में आपको सतर्क रहने और जागरूक रहने की ज़रूरत है। अगर आपके पास बैग है और उसमें से प्रतिबंधित सामान निकलता है तो ना सिर्फ आपको रोका टोका जाएगा बल्कि आपको जेल में भी उठाकर डाल दिया जा सकता है। कुछ सामान जो प्रतिबंधित है वो है फेक करेंसी, कुछ इस्लामी मूल्यों को ठेस पहुंचाने वाली चीज़ें, काला जादू टोना वाली चीज़ें, इक्विपमेंट्स और इसके अलावा स्मगल करना कोई भी चीज़, ड्रग्स, नकली पायरेटेड सामान, अशोभनीय या फिर अश्लील सामान। तो डॉली ने आखिर सिर्फ चाय बेचकर ही कैसे खोल लिया dubai में ऑफिस? सिर्फ चाय बेचकर doli chaiwala ने dubai में कैसे खोल लिया ऑफिस? ये सवाल लोगों के मन में बहुत बार उठ रही है और कुछ लोग तो डॉली चाय वाले को देखकर थोड़े जेलस भी हैं। कभी नागपुर में अपनी अनोखी चाय बेचने के लिए फेमस डॉली आज पूरी दुनिया में मशहूर हो चुका है। कभी नागपुर में अपने अनोखे तरीके से चाय बेचा करता था डॉली, आज dubai में अपना ऑफिस भी खोल चुका है। चलिए आज हम आपको बताते हैं कि सिर्फ चाय बेचकर doli chaiwala ने dubai में कैसे अपना ऑफिस बना लिया है। कभी चाय बेचने वाला डॉली आज खुद को एक ब्रांड के रूप में स्थापित कर चुका है। मीडिया रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग उसकी कुल संपत्ति करीब 10 लाख रुपए है। वह चाय बेचकर करीब 2450 से 3500 के करीब कमाता था। बिल गेट्स के चाय पीने के बाद से यह अधिक फेमस हो गया। वो बड़े-बड़े शो में जाने लग गया और बताया जाता है कि वो अपनी एक इवेंट के लिए 5 लाख रुपए चार्ज करता है। इसके अलावा बीच में मीडिया रिपोर्ट्स ने ये भी बताया था कि वो अच्छे होटल की डिमांड करता है। इस तरह नागपुर में चाय बेचने से शुरुआत करने वाला डॉली आज dubai में अपना ऑफिस स्थापित कर चुका है। doli chaiwala ने अब अपना ऑफिस dubai में खोल लिया है, जिसका वीडियो उसने अपने Instagram अकाउंट पर शेयर किया है। वीडियो के कैप्शन में डॉली ने बताया है कि उसने अपना नया ऑफिस dubai में खोल लिया है। वीडियो में उसने अपने ऑफिस का नज़ारा भी दिखाया है, जहां वो एक टेबल पर रखे लैपटॉप पर काम करता हुआ नजर आ रहा है। आगे वीडियो में उसने अपनी नागपुर वाली टपरी भी दिखाई है, जहां वो अपने ग्राहकों को क-, खास अंदाज में चाय बनाकर पिला रहा था। आगे के वीडियो में वह dubai में अपने रोमांच से भरे सफर को भी दिखाता है, जिसमें वह कभी रेगिस्तान में है तो कभी लग्जरी गाड़ियों के साथ रील्स बनाते हुए नजर आ रहा है। बता दें, doli chaiwala अक्सर अपने dubai के टूर के वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर करते रहता है। एक बार तो वह dubai में मोबाइल की दुकान के अंदर चाय बनाते हुए नजर आया था, जिसके बाद लोग इस सोच में पड़ गए थे कि डॉली ने अपनी चाय की दुकान dubai में खोल दी है। फिलहाल डॉली ने नए ऑफिस वाले वीडियो, अ, को सोशल मीडिया पर अपलोड किया, जिसके बाद कोहराम मच गया। लोग उसकी दिन प्रतिदिन सफलता को देखते हुए बहुत चक्के रह गए हैं और कमेंट में तरह-तरह के अपने रिएक्शंस भी दे रहे हैं। जहां कुछ यूजर्स ने कहा कि इस ऑफिस में ये क्या करेगा, लैपटॉप पर चाय बनाएगा। वहीं एक दूसरे ने लिखा कि इसे देखने के बाद तो मेरा मन करता है कि मैं भी अपनी सारी डिग्रियों को आग लगा दूं। तीसरे ने लिखा कि यहाँ लोग पढ़ाई में अपना जीवन बर्बाद कर रहे हैं, चाय बेचना ही अच्छा ऑप्शन है। तो ये थी तमाम जानकारी। बने रहिए इसी तमाम खबरों के लिए UAE KHABAR पर।